और भाई क्या हालचाल? आज के वक्त में इस लाइन का यूज़ तो हर कोई करता है, पर किसी को भी नहीं पता इस लाइन का असली अर्थ क्या है और हम लोग इस लाइन को यूज़ ही क्यों करते हैं। ऊपर से इस लाइन को बोलने का सही तरीका तो किसी को भी नहीं आता। आज की video में हम लोग यही जानेंगे कि किस तरह से हम लोग इस लाइन को अच्छे से बोल सकते हैं और इस लाइन का असली मतलब क्या होता है। सबसे पहले समझते हैं कि इस लाइन का मतलब क्या है। इस लाइन को हम लोग यूज़ तब करते हैं जब हम लोग को अपना रिस्पेक्ट दिखाना होता है राम भगवान के प्रति, जब हम लोग को राम भगवान को याद करना होता है, जब हम लोग को राम भगवान से कुछ चाहिए होता है, या फिर जब हम लोग किसी भी ऐसे स्ट्रेसफुल सिचुएशन में होते हैं जिस वक्त हम लोग को गॉड की हेल्प चाहिए, तब हम लोग इस लाइन को यूज़ करते हैं। अगर मोटा मोटा बोला जाए तो जब भी हम लोग को अपना भक्ति दिखाना होता है भगवान के प्रति, तब हम लोग इस लाइन को यूज़ करते हैं। इसमें दिक्कत क्या है? अब हम लोग समझते हैं कि इसे बोलने का सही तरीका क्या है। बहुत जन इसे बहुत गलत तरीके से बोलते हैं। इसमें खासकर आरएसएस और बीजेपी के लोग आते हैं, जो लोग इसे बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव टोन में दिखाते हैं। देखो, यहाँ पर एक बात समझने का कोशिश करो, हम लोग जो है भगवान को याद कर रहे हैं, हम लोग भगवान से हेल्प मांग रहे हैं, हम लोग भगवान को धमका नहीं रहे हैं, हम लोग भगवान को एक रिस्पेक्ट दिखा रहे हैं, हम लोग भगवान को डरा नहीं रहे हैं। हम लोग को इसे प्यार से बोलना चाहिए, जय श्री राम, ना कि जय श्री राम। समझ रहे हो मेरा डिफरेंस क्या है? अब अगर तुम्हें किसी से भी रिक्वेस्ट करनी होती है, अगर तुम्हें अपने टीचर से रिक्वेस्ट करनी है, अगर तुम्हें अपने बॉस से रिक्वेस्ट करनी है, तुम थोड़ी उसे जाकर बोलोगे कि अबे मेरा ये काम हो जाना चाहिए, ऐसे तो नहीं बोलोगे। प्यार से ही बोलोगे कि देखो सर मेरा ये काम है, कर दो थोड़ा प्लीज़, तो करेगा ना काम। अब तुम ऐसे डरा करके बोलोगे तो कोई भी तुम्हारा बात सुनेगा नहीं सुनेगा। सेम चीज़ इधर भी अप्लाई होता है। जब तुम्हें अपना भक्ति दिखाना है तो डरा क्यों रहे हो? अरे भगवान के कान बहुत तेज है, तुम धीरे से भी बोलोगे तो उनको सुनाई दे देगा। ज़रूरत नहीं है चिल्ला करके पूरा आसमान तक आवाज़ पहुंचाने का। अब तुम ही बताओ, जो हम लोग राधे राधे बोलते हैं, अब अगर कोई इसको राधे राधे ऐसे बोलेगा तो ये अच्छा लगेगा? बिल्कुल भी नहीं लगेगा, क्योंकि राधे राधे बहुत प्यार से बोलने वाला चीज़ है। सेम चीज़ इधर भी अप्लाई होता है। आजकल मैं बहुत ज़्यादा देख रहा हूँ, रोड पे कहीं भी, भी जाते हैं तो बीच में ही चिल्लाने लग जाते हैं एकदम जोर से एग्रेसिव टोन में, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम। बोलो ना, क्या दिक्कत है, अच्छे से बोलो, प्यार से बोलो, जय श्री राम। ये इतना प्यारा सा शब्द है, इतना खूबसूरत और इतना ब्यूटीफुल सा ये वर्ड है कि अगर इसे सही से बोला जाए तो इससे अच्छा और सुनने वाला कोई शब्द हो ही नहीं सकता। पर अगर तुम लोग इसे सही तरीके से नहीं बोलोगे तो ये डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगा काम में। अगर इसे अच्छे से बोलोगे तो इतना मधुर ये सुनाई देगा कि मन करेगा कि इसे दिन भर सुनते रहो। राम का नाम सुनते ही प्यार आना चाहिए, मोहब्बत आना चाहिए, ना कि एग्रेशन और नफरत आना चाहिए। बिना मतलब कि ये आरएसएस, बीजेपी, कांग्रेस जिस जो भी ये बोलते हैं उसके बहकावे में आकर हमें अपना बोलने का तरीका नहीं बदलना चाहिए। अगर ऐसे ही वीडियोस और चाहिए और अगर video अच्छा लगा तो LIKE करो, SHARE करो और COMMENT करो। ये एक बहुत ज़रूरी video है जो कि हर एक जन को पता चलना चाहिए।